हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी अगर आप चाहो तो फॉलो कर सकते हो। इस चैनल का भी लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना, तो हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। बहुत सारे स्टॉक्स इस वीडियो में यहाँ पे कवर होने वाले। फटाफट हम लोग यहाँ पे शुरू कर लेते हैं, एक एक स्टॉक को देख लेते हैं। सबसे पहले यशो इंडस्ट्री। यशो इंडस्ट्री अच्छा स्टॉक है, बट एक माइक्रो कैप है जो कि अभी स्मॉल कैप बन चुका है। तो मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ ये कंपनी खराब नहीं है, बट मेंटली प्रिपेयर रहना चाहिए। 30 40 50% का कभी भी करेक्शन यहाँ पे आ सकता है। कंपनी खराब नहीं है, बहुत अच्छी कंपनी है, आगे जाके और भी बड़ी कंपनी बनने का पूरा दमखम रखती है। Then बात करेंगे पेटीएम। पेटीएम में सर क्या अभी निवेश करने का सही समय है? मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, पेटीएम चाहे 500 का हो जाए, 5000 का हो जाए या फिर 50 का हो जाए, जब तक पेटीएम अगर आप लोगों को ब्रेक इवन पॉइंट मतलब नो प्रॉफिट नो लॉस या फिर एटलीस्ट कंपनी के लॉस अगर कंसिस्टेंटली कम हो रहे तभी जाके हम लोग निवेश करेंगे, वरना हम लोगों को ऐसे स्टॉक में पड़ने का ही नहीं है कि सस्ता हो रहा है इसीलिए खरीद ले। सस्ता स्टॉक और भी सस्ता हो सकता है, 500 है ना, 250 भी हो सकता है। तो ये कोई मतलब बोलते हैं ना बेस नहीं हो गया कि 2000 का अभी 500 पे मिल रहा है इसीलिए खरीद लेता हूँ। प्राइसिंग कभी नहीं होना चाहिए दोस्तों, कंपनी का परफॉर्मेंस इंपॉर्टेंट है। सेम अगर मैं जोमेटो की भी बात करूँ तो उसके हिसाब से सो कंपनी देखिए ये कंपनियाँ खराब नहीं है। अगर मैं जोमेटो की बात करूँ कंपनी खराब नहीं है, राइट। फिलहाल वो कंपनी एक्सपांड करने के लिए लग रही है, बट आगे जाके कभी तो कंपनी के लॉस कम हो जाएंगे तभी जाके सोच लेंगे। आज 80 पे मैं 800 पे भी खरीदने के लिए तैयार हूँ, बट अभी खरीदने के लिए जल्दबाजी महंगी पड़ सकती है। मैं इससे पहले भी आप लोगों को बता चुका हूँ, जब से कंपनी आया था, हाँ लिस्टिंग गेन के लिए ठीक था, उसके बाद नहीं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों wipro, क्या कहने इसके, बहुत ही कमाल का स्टॉक है, जरूर है, होल्ड कीजिए, बहुत अच्छी कंपनी है। ITC की बात करें, धीमे धीमे करके वापस 250 का क्रूशियल लेवल के आसपास आ चुका है। यहीं पे आने के बाद ITC का टिकना मुश्किल हो जाता है एंड अभी कंपनी के नंबर्स भी आ रहे हैं, तो देख लीजिए ITC का परफॉर्मेंस कैसे रहेगा। अभी ब्लाइंडली जाने की कोशिश यहाँ पे आप लोगों ने करनी नहीं चाहिए। बजाज फाइनेंस एवरग्रीन स्टॉक, आप कभी भी जा सकते हो, प्रोवाइडेड आपका period of holding long term का होना चाहिए। वापस ये स्टॉक हम लोग को 7000 पे आते हुए देखने को मिल रहा है, वापस ये कभी ना कभी 10000 आप लोगों को जरूर होते हुए देखने को मिलेगा, प्लीज होल्ड। नेक्स्ट बात करेंगे Jubilant food work. No doubt हम लोग कह सकते हैं जिस पर्सन ने jubilant food work को इतने ऊंचाई पे रखा है उन्होंने यहाँ पे रिजाइन किया है, रेजिग्नेशन में कोई दिक्कत यहाँ पे है नहीं, वो पर्सनली अपने लाइफ को और यहाँ पे आगे लेके जाना चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने रिजाइन किया है। अभी देखना पड़ेगा नया सीईओ यहाँ पे कैसे परफॉर्मेंस करता है। कंपनी खराब नहीं है, बहुत ही अच्छा बिजनेस है कंपनी का, आप जरूर होल्ड कर सकते हो। RVNL अच्छी कंपनी है, सरकारी कंपनी है, प्राइसिंग के हिसाब से छोटी कंपनी है तो पेशेंस रखना पड़ेगा, तो इसलिए RVNL जरूर होल्ड करना, डिविडेंड भी आप लोगों को मिलने वाला है। IRFC की भी बात करें, अभी तक कैपिटल गेन का जलवा तो देखने को नहीं मिला है, बट जरूर हम लोग कह सकते हैं कंपनी डूब नहीं सकती, रेलवे की से जुड़ी हुई है, सरकारी कंपनी है, तो एक एडवांटेज आप लोगों के पास जरूर है, तो आप जरूर कंटिन्यू कर सकते हो। Tata Steel की बात करें तो हमेशा की तरह Tata Steel जब भी मैं बात करता हूँ ये इस तरीके का चार्ट पैटर्न जरूर बनाता हूँ। वॉलेटिलिटी बहुत रहती है, इसलिए रिटेल इन्वेस्टर ने सोच समझ कर ही डिसीजन लेना चाहिए क्या वो Tata Steel में इस तरीके के वॉलेटिलिटी झेल सकते हैं या नहीं। जब भी ये स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग होती है, बहुत ही ज़बरदस्त लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग होती है, आराम से स्टॉक, मतलब बोलने के लिए तो लार्ज कैप है बट आराम से स्टॉक 40-50% नीचे आता है। तो ये बात आप लोगों ने ज़रूर सोचनी चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे कुछ पेनी स्टॉक से रिलेटेड, तो urja global sir, urja global बहुत अच्छा कर रहा है यहाँ पे। देखिए ये सीखने के लिए ठीक है, मैं आज भी आप लोगों को डिस्क्लेमर के साथ बताना चाहूँगा, यस ये आज भी मेरे पोर्टफोलियो में है, बट मैंने कोई बहुत ज़्यादा क्वांटिटी नहीं रखी, सीखने के लिए मैं रखता हूँ दोस्तों। इवन दो पेनी स्टॉक में भी हम लोग सही जा रहे हैं, मतलब हमारा जो स्टडी का मेथड है वो बहुत ही करेक्ट है, राइट। इसके बियॉन्ड नहीं जाना है जब तक कंपनी नंबर अच्छे नहीं दिखाते तब तक। सेम बात अगर हम लोग बात करें सुजलॉन एनर्जी, कोई दम नहीं है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं कंपनी इतने ज़बरदस्त हायर लेवल से नीचे गिरी हुई है। अच्छे स्टॉक में जाइए अगर आप एनर्जी में ही जाना चाहते हो, जब तक कंपनी के नंबर अच्छे नहीं होते उसमें बहुत बड़ा पैसा लगाना बेवकूफ़ी है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो Alok industry, yes Alok industry की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये भी पच्चीस रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है, टेक्सटाइल से जुड़ा हुआ है, उसी के इर्द गिर्द चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। रिलायंस का नाम इसमें जुड़ चुका है, इसलिए थोड़ा बहुत जोश है, तो ज़रूर अगर आप चाहो तो यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हो। rcom की बात करें तो आप लोग को पता ही है, यहाँ पे तो पंप एंड डंप का ही खेल चलते रहता है, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं यहाँ पे, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आप लोग लर्निंग के लिए फोकस में रख सकते हो। देन ओरिएंट ग्रीन पावर आपको याद होगा चार पाँच रुपये पे ये भी स्टॉक देखा था मैंने, आप लोगों को बताया था कि आप स्टडी करने के लिए रख सकते हो, इसको भी फोकस में please as a investment consider नहीं करना है। सो अभी फिलहाल हम लोग देख सकते हैं अच्छा खासा परफॉर्मेंस चल रहा है, लर्निंग के लिए ठीक है। देन अगर हम लोग बात करेंगे एवरग्रीन स्टॉक, एवेन्यू सुपरमार्ट, डीमार्ट कभी ना कभी निफ्टी फिफ्टी में आएगा, ये आपके पास होल्ड कीजिए, जितना गिरे खरीद सकते हैं। रोसारी बायोटेक की बात करें तो बहुत अच्छी कंपनी है दोस्तों। हाँ एक ही डिसएडवांटेज है, जो डिसएडवांटेज तो बोलना नहीं चाहिए कि नई कंपनी है, नई नई कंपनी जब बाजार में रहेगी अच्छा कर रहा था, जब भी प्रेशर आएगा तो इसमें पिटाई बहुत जोरदार होगी। एंड प्लस ये स्मॉल कैप कंपनी है दोस्तों, ये बात आप लोगों ने भूलना नहीं चाहिए। करेक्शन आएंगे तो इतने बड़े करेक्शन आएंगे कि आपको तकलीफ हो सकती है। क्या कंपनी का बिजनेस खराब है? नहीं। देखिए इन्फोसिस जैसी छोटी कम, मतलब अभी बड़ी कंपनी, पहले भी वो छोटी हुआ करती थी, राइट। आप हिस्ट्री पढ़ लेना, इन्फोसिस मतलब पहले कोई खरीदता भी नहीं था। तो ये कंपनियां जब छोटी होती है तब बहुत ही रिस्की दौर से गुजरती है। अगर कंपनी का नाम बड़ा बन गया तो बाद में अच्छा खासा बिजनेस होता है। कंपनी का बिजनेस खराब नहीं है, रोसारी बायोटेक अच्छी कंपनी, प्लीज होल्ड। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे येस बैंक, लर्निंग वाला स्टॉक है, मैं अगेन कह रहा हूँ अर्निंग के लिए जाना यहाँ पे नहीं है। इनफैक्ट बहुत सारे बैंक्स ने इसमें पैसा लगा कर रखा हुआ है, जैसे ही लॉकिंग पीरियड खत्म हो जाएगा तब हमें उनको देखना है कि येस बैंक कैसे परफॉर्मेंस करता है। नेक्स्ट बात करेंगे trident, अच्छा स्टॉक है, यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं तीन रुपये से पचास हुआ है एंड कंपनी के बिजनेस में वाकई में दम है, कंपनी की बैलेंस शीट पीएलएल में हम लोगों को सुधार होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो देख लेते हैं इस वक्त की कंपनी के क्यू फोर के नंबर कैसे रहते हैं। देन अगर हम लोग बात करेंगे SBI CARDS, एक ऐसा स्टॉक जो कि खराब तो है नहीं, सरकार से ही जुड़ा हुआ है, आप लोग ऐसा भी बोल सकते हो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से ही जुड़ा हुआ है। इसमें बहुत हेवीली बाइंग सेलिंग हम लोगों को देखने को मिला था सी ओवर होल्डिंग की अगर हम लोग बात करें, इसी के कारण ये हज़ार पे जब भी जाता है हम लोग को गिरावट देखने को यहाँ पे मिली थी। बट अभी हम लोग कह सकते हैं जो लगातार सेल कर रहे थे वो अभी एग्जिट यहाँ पे हो चुके हैं। सो SBI CARDS कोई खराब कंपनी नहीं, अगर आपके पास है तो जरूर होल्ड कर लेना। कंपनी के नंबर्स हम लोग को लास्ट टाइम भी अच्छे देखने को मिले थे। कैम्प्स की बात करें, अच्छी कंपनी है, म्यूचुअल फंड से जुड़े हुआ है, इनका बिजनेस हम लोग को देखने को मिलता है, कंटिन्यू कर सकते हो। डिक्सन टेक्नोलॉजी के बारे में क्या बताऊँ, आप लोगों को पता है दो हज़ार पे हम लोगों ने इसको देखा था और दो हज़ार का स्टॉक बाईस हज़ार के ऊपर चला गया। फिर स्प्लिट हम लोग को देखने को मिला, बोनस स्प्लिट जो कॉर्पोरेट एक्शन रहते हैं, और उसके बाद अभी भी स्टॉक यहाँ पे अच्छा ही कर रहा है। सो डिक्सन टेक्नोलॉजी बहुत ही कमाल की कंपनी, स्मार्टफोन से जुड़ी हुई कंपनी है, जरूर कंटिन्यू कर सकते हैं। C D S L evergreen stock है, आपको पता ही है, जितना Stock Market का अवेयरनेस फैलेगा, जितने लोग Stock Market में आएंगे, उतना ही इस कंपनी को अच्छा खासा फायदा होगा ही होगा, तो जरूर होल्ड करना है। SBI की बात करें, वर्स्ट में बेस्ट बैंक है, मतलब PSB में अगर मैं बात करूँ, सरकारी बैंक में किसी में दम नहीं है, सिर्फ SBI एक अच्छा है जहाँ पे आप लोग थोड़ा बहुत अच्छा खासा रिटर्न कमा सकते हो। IEX की बात करें, अच्छी कंपनी है दोस्तों, प्लीज़ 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 होल्ड कीजिए। रोज़ रोज़ स्टॉक नहीं भागते हैं, जब वापस भागेंगे बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर वापस कम बैक करेंगे, अगर आपके पास है तो होल्ड कर लेना। IRCTC में भी सेम चीज़ कहना चाहूँगा, अच्छी कंपनी है, जरूर आप चाहो तो यहाँ पे होल्ड कर सकते हो। Motherson सुमी ऑटो एंसिलरी वाली कंपनी, ऑटो सेक्टर में स्लो डाउन चल रहा है, ऑटो सेक्टर के स्टॉक्स भी आप देख सकते हो ज़्यादा भाग नहीं रहे, तो ये एंसिलरी वाली कंपनी है तो ज़रूर दिक्कतें हम लोग को देखने को यहाँ पे जरूर मिलेगी, बट कंपनी खराब नहीं है, कंटिन्यू कर सकते हो। Laxmi Organic अच्छी कंपनी है, लॉन्ग टर्म में बड़ी कंपनी बनने का पूरा दमखम रखती है, बट कंपनी नहीं है तो इसीलिए यहाँ पे भी आप लोगों को कभी भी बड़ी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है। Small cap mid cap type का स्टॉक है। हैप्पीएस्ट माइंड कमाल का स्टॉक है, बहुत बार बता चुका हूँ, है अगर आपके पास तो होल्ड कर लेना। नेक्स्ट बात करेंगे टाटा मोटर। आप सभी लोगों को पता है फर्स्ट अप्रैल से टाटा मोटर अपने गाड़ियों के दाम बढ़ाने वाले हैं, जो कि एक अच्छी बात है। इसी के चलते आज तीन परसेंट की तेजी भी देखने को यहाँ पे मिली है। कल के दिन भी आप लोगों ने देखा था टाइगर के भी प्राइस बढ़ाने का न्यूज़ सामने आया था। अभी तो उन्होंने बोल दिया जितने भी मॉडल है सबके प्राइस बढ़ेंगे। ऑब्वियसली मार्जिन कैसे मेंटेन कर सकते हैं, हर जगह पे हम लोग को महंगाई देखने को मिल रही है। TATA POWER की बात करें, ये भी अच्छा ही स्टॉक है, आप लोगों को पता है इलेक्ट्रिक व्हीकल, उसी के साथ साथ clean energy, green energy, solar power, rooftop, सबकी अगर हम लोग बात करें, इसमें कंपनी बहुत ही अच्छा खासा बिजनेस करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट स्टॉक थे सारे यहाँ पे मैंने कवर कर लिए। अगर आप चाहते हो कि और कौन सा एक्स्ट्रा स्टॉक कवर किया जाए तो जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, तो मैं ट्राई करूंगा कल परसों कभी ना कभी जो आखिरी वीडियो रहता है उसमें भी वो स्टॉक्स कवर कर दूंगा। तो जरूर कमेंट सेक्शन में यहाँ पे आप लोग चाहो तो स्टॉक को मेंशन कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करना है। एंड अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया दोस्तों तो जरूर आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर आप लिंक के थ्रू डीमैट अकाउंट ओपन करते हो तो जरूर आपका नाम कमेंट सेक्शन में और कौन सा अकाउंट लिंक के थ्रू ओपन किया मुझे बता देना, तो आप लोगों को मैं पच्चीस वीडियो की लिस्ट है बेसिक ऑफ Stock Market से रिलेटेड, वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दूंगा। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।